A very good morning everyone. आज का सेशन हम स्टार्ट करते हैं idiom एंड फ्रेजेस से। इस video में आपको 45 most important idioms and phrases मिलेंगे जो आपके किसी भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम के लिए नेसेसरी होंगे, जैसे cds, ssc, इन सब में, और जो ग्रेजुएशन में लेते हैं इंग्लिश ग्रामर और इसमें स्कूल लाइफ में भी, उनमें भी idiom एंड फ्रेजेस आते हैं, उसके लिए भी ये यूज़फुल हैं, आपको मार्क्स दिला सकते हैं। ठीक है, लेट प्रोसीड। फर्स्ट हमारा जो है weal and woe. Weal and woe means क्या होता है? जॉय एंड सॉरो। क्या होता है? जॉय एंड सॉरो मतलब सुख और दुख। वील एंड वो का मतलब होता है वील मीन्स जॉय और वो मीन्स सॉरो, सुख और दुख। ठीक है, ये व्हील एंड वो आ जाए तो क्या बोलेंगे? Joy and sorrow. Ups and downs, ups and downs का मतलब होता है सक्सेस एंड फेलियर, सफलता और विफलता, success and failure, ups and downs. Pros and cons, ये क्या है? पेयर्ड, जैसे पेयर में आते हैं। ठीक है, ये आपको फिल इन द ब्लैंक्स में भी आ जाएंगे कि इसके साथ पेयरिंग में क्या करते हैं क्वेश्चंस में। तो एक दी pros and cons, pros means advantages और cons means disadvantage. Pros and cons means advantages और डिसएडवांटेज। इसका पे जो प्रॉन्स एंड कॉन्स लिखा है तो इसको आप यूज़ भी कर, यूज़ भी करते हैं लोग, अप्स एंड डाउन्स स्पीकिंग में यूज़ करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स। आप प्रॉन्स एंड कॉन्स लिखिए, ठीक है, तो आपको सम एडवांटेजेस और डिसएडवांटेज। Weal and woe, joy and sorrow, मतलब कोई भी टॉपिक है उसका व्हील एंड वो बताइए कि उसमें क्या जॉय पॉइंट है और क्या सॉरो। तुम अपनी लाइफ के व्हील एंड वो बोलिए। ठीक है, तो आपके जब वोकेब अच्छी होगी तो फिर आपकी स्पीकिंग भी अच्छी हो जाएगी। ठीक है, अब क्या है सम एंड सब्सटेंसेस। क्या है sum and substances, fourth one. ये क्या है? मीनिंग, जिस्ट और सम, सारांश। सम्स एंड सब्सटेंस मतलब किसी का सारांश, पूरी स्टोरी है उसका सारांश, मतलब छोटे में उसका पूरा बता दीजिए। A flesh and blood, flesh and blood मतलब एक a human being with his natural limitation, मनुष्य जो प्रकृति की जो होती हैं लिमिट होती है उसमें रहे, उसको क्या बोलते हैं? Flesh and blood. Fishes and lobes, fishes and lobes क्या होता है? मटेरियलिस्टिक गेन मतलब सांसारिक लाभ, मटेरियल मतलब जो चीज़ों का गेन होना, फिशेस एंड लोब्स। ठीक है, हार्ड एंड फास्ट, स्ट्रिक्ट। अब कोई कहेगा हार्ड एंड फास्ट रूल्स, मतलब किसी की फैमिली में फादर के हार्ड एंड फास्ट या ग्रैंड पा के हार्ड एंड फास्ट रूल्स होते हैं। ठीक है, अब देखिए हार्ड एंड फास्ट स्ट्रिक्ट हो गया, ठीक है। अब देखिए to and fro, to and fro मतलब बैकवर्ड एंड फॉरवर्ड, मतलब आगे और पीछे, टू एंड फ्रो मतलब कोई बोले you go to and fro मतलब आगे जाओ और पीछे जाओ, ठीक है, टू एंड फ्रो, ठीक है। कट एंड ड्राइड रेडीमेड, बना बनाया, कट एंड ड्राइड मतलब कोई भी आप थिंग लाए हो वो कट एंड ड्राइड है, मतलब वो बनी बनाई है, वो आपने बनाई नहीं है। Alpha and omega, alpha and omega का मतलब होता है ए टू जेड, मतलब शुरू से अंत तक। कहाँ से? शुरू से अंत, शुरू से अंत तक, अल-, अल्फ़ा टू ओमेगा, ठीक है। अब आपको आ गया alpha to omega A to Z, या फिर शुरू से स्टार्टिंग से एंडिंग तक ये लिखा है तो तुरंत आप टिक कर दीजिएगा, ठीक है। अब क्या हो गया? All and sundry, all and sundry, जो सब बिना किसी भेदभाव के, ठीक है, सब बिना किसी भेदभाव के, एवरीवन मतलब सब लोग हैं पर लेकिन कि कोई भी डिस्टिंक्शन नहीं है, कोई भेदभाव नहीं। Ins and outs, ins and out, out मतलब फुल डिटेल, मतलब विस्तार में, क्या विस्तार में, ठीक है, विस्तार में, ठीक है, विस्तार में कोई भी चीज़ को आपको डिटेल में बताया जाए तो इंस एंड आउट्स, ठीक है। Fire and sword, fire and sword, anger, fire and sword, anger गुस्सा आ गया, ठीक है। Rate of arrive to go on rampage, ठीक है, क्रोध और व्याप्त गुस्सा, बहुत ज़्यादा क्रोध आना, ठीक है, गुस्सा, फायर, आग लग जाती, बोलते हैं कि आग बबूले क्यों हो रहे हो, तो ये क्या बोलते हैं कि गुस्सा, एंग्रीनेस को शो करता है। Fire and brimstone, fire and brimstone, torment suffered by sinners in the hell, नरक में पापियों, पापियों द्वारा सम्मान की जाने वाली पीड़ाएँ, सामना करने वाली पीड़ाएँ, जो नरक में जाते हैं। जब आप देखो फायर एंड ब्रिमस्टोन, देखो जब आप जाओगे, आपने यहाँ पे अच्छे वर्क नहीं किए, आपने दूसरों के साथ हमेशा बुरा किया है, तो गॉड आपको मतलब ये एक्सेप्टेंस है, ये थ्योरी लोग मानते हैं कि जैसा आप करोगे वैसा आप भरोगे, ठीक है। तो अगर आप अच्छा नहीं करोगे तो वहाँ पे क्या आपको गॉड पनिशमेंट देते हैं। तो जो एक्सेप्ट करने की जाती हैं, जो पापी, जो सिनर्स होते हैं, सिन पाप करते हैं, तो वो जो एक्सेप्ट की जाती है उन्हें फायर और ब्रिमस्टोन।
ठीक है, इसी के द्वारा एक एग्जांपल बताती हूँ। पहले क्या होता था कि जो हम करते थे वो आपको ये बोला जाता था गॉड के पास जाओगे तब आपको उसका वो मिलेगा, लेकिन अभी ऐसा नहीं हो गया। अभी देखो थ्री जी फोर जी का ज़माना है तो इसमें भी ये चीज़ हो गई। अगर आपने किसी के साथ कुछ किया है तो कुछ कुछ टाइम के बाद आपके साथ ही भी वैसा ही होगा। आपने अगर आप जा रहे हो, कोई ऐसा है जिसको हेल्प चाहिए, आपने हेल्प नहीं की है, कुछ ही डेज़ बाद या कुछ एक दो ईयर्स बाद, ईयर्स तो लगते भी नहीं, आप भी उसी सिचुएशन में पहुँच जाओगे, आपको हेल्प चाहिए होगी, आपकी कोई हेल्प नहीं करेगा। अगर आपने अपने सीनियर की डिसरिस्पेक्ट करी है तो आपके जूनियर आपको डिसरिस्पेक्ट करेगा। तो वैसा व्यवहार करिए जैसा आप चाहते हो दूसरों से, ठीक है। आप अगर दूसरों के साथ अच्छा करोगे तो आपके साथ अच्छा व्यवहार होगा, ठीक है। ये ट्रू फैक्ट है। दे या तो किसी ने सोचा नहीं होगा इस बारे में, अगर सोचो अपनी लाइफ में, देखिए आपने किसी से कुछ कह दिया, वो आपको मतलब तुरंत रिटर्न बैक मिल जाता है, मतलब वो इंसान नहीं करेगा, कोई दूसरे से मिलेगा, ठीक है। Far and wide, far and wide मतलब इन ऑल डायरेक्शन, मतलब सभी दिशाओं में, ठीक है। Far and near, from distant and near about places, ठीक है, दूर और पास से। फार एंड नियर मतलब फार मीन्स दूर और नियर मीन्स पास, दूर से और near. Spick and span, spick and span मतलब नीट एंड क्लीन, साफ सुथरा। ऑन एंड ऑन कंटिन्यूसली, लगातार, ठीक है। ऑन एंड ऑन कंटिन्यूसली, लगातार, ठीक है। Again and again, again and again repeatedly, वही काम कई बार हो रहा है। नाउ एंड then, often और ओकेशनली, जब तब। नाउ एंड देन मतलब जब तब, जब कभी, जब तब हो जाता है, जब तब मूड अच्छा बन जाता है, जब तब गुस्सा आ जाता है, now and then, okay. Off and on, off and on irregularly मतलब अनियमित, ऑफ एंड ऑन अनियमित, इरेगुलर, ठीक है। By fits and start, irregularly, sporadic, intermittently, ठीक है। बाय फिट्स एंड स्टार्ट अनियमित, बाय फिट्स एंड स्टार्ट भी अनियमित। By hands and foot, by hands and foot in all possible way, by all means मतलब कि शिद्दत दिखाना सभी संभव तरीके से, हर तरी हर तरह से, मतलब बाई हैंड्स एंड फुट मतलब हमने हर प्रयास कर लिया है कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व करने का या कहीं जाने का मन है, पेरेंट्स परमिशन नहीं दे रहे हैं तो हर प्रयास कर लिया, ये बहाना लगाया, वो बहाना लगाया, ऐसे, ठीक है। Be hand and glove, be hand and glove, ठीक है। बी वेरी क्लोज, बहुत ही क्लोज होना, बहुत ही करीब होना। Heart and soul, very heartedly with devotion, ठीक है, पूरे दिल से भक्ति के साथ, ठीक है। Wear and tear, wear and tear damage मतलब डैमेज होना, ठीक है।
टूट जाना। सेफ एंड साउंड मतलब अनहर्ट, सेफ एंड साउंड मतलब सुरक्षित, सेफ एंड साउंड मतलब सुरक्षित, ठीक है, सेफ एंड साउंड सुरक्षित, ठीक है। Fair and square, fair and square means क्या होता है? ऑनेस्ट, जस्ट, प्रॉपर, ईमानदार, उचित। फेयर एंड ऑनेस्ट ईमानदार और उचित, ठीक है। Hole and corner, hole and corner का मतलब क्या होता है? बीइंग अ सीक्रेट प्लेस और कंडक्ट सीक्रेट, गुप्त जगह की, गुप्त जगह से किया जाने वाला, ठीक है। होल एंड कॉर्नर मतलब गुप्त जगह, सीक्रेट प्लेस, S A C R E T, ठीक है। अंडर लॉक एंड की, सुरक्षित जगह पर, मतलब कोई भी चीज़ अगर आप लॉक एंड की के अंडर रखते हो तो वो सेफ रहती है ना, मतलब जो बाहर ओपन में रखी है उससे सेफ रहती है जो आपने अंडर लॉक एंड की किया। Move heaven and earth, earth, ठीक है, move heaven and earth, to do one's best, best to learn no stone unturned, मतलब कोई भी कसर ना छोड़ना, ठीक है। मूव हेवन और अर्थ मतलब हेवन और अर्थ को मूव कराना, मतलब कोई भी स्टेप नो स्टोन, मतलब आपने कुछ कर, कार्य करने के लिए कोई भी स्टोन अनटर्न नहीं रखा है, सारे स्टोन को अनटर्न की, टर्न किया है, ठीक है। नो स्टोन लीव अनटर्न ये, ठीक है। Carrot and stick policy, carrot, carrot and stick policy, carrot मतलब कि आपको कुछ रिवॉर्ड मिल रहा है, स्टिक मतलब स्टिक से आपको पिटाई भी मिल रही है, तो रिवॉर्ड एंड पनिशमेंट पॉलिसी, ठीक है। रिवॉर्ड एंड पनिशमेंट, इनाम और सजा नीति, इनाम और सजा नीति, पॉलिसी मीन्स नीति। Part and parcel, part and parcel मतलब अविभाज्य अंग, मतलब इनसेपरेबल, ऐसा पार्ट जिसको आप सेपरेट नहीं कर सकते हो, ठीक है। Blow hot and cold, unreliable, अविश्वसनीय, जिस पे विश्वास ना, ब्लो हॉट एंड कोल्ड मतलब जिस पे, प्ले फास्ट एंड लूज मतलब जल्दी खेलना और लूज कर जाना, प्ले फास्ट एंड लूज। लापरवाह व्यवहार करना मतलब लापरवाह, बिहेव इन अ रेकलेस और इररिस्पॉन्सिबल मतलब लापरवाह, रेकलेस मतलब लापरवाह मैनर, इररिस्पॉन्सिबल मैनर से किसी के साथ बिहेव करना, ठीक है। Play ducks and drakes, waste बर्बाद करना, प्ले डक्स एंड ड्रैक्स मतलब किसी चीज़ को स्क्वेंडर में बर्बाद करना, ठीक है, बर्बाद करना, बर्बाद करना, ठीक है, बर्बाद करना, ठीक है। Play leap and leaps and bounds, play by leaps and bounds, by leap and bounds very rapidly, बहुत तेज, very rapidly. Null and void, ineffective, ज़्यादा null and void, null and void in अप्रभावी मतलब जिससे कोई प्रभाव ना हो, नल एंड वॉइड अप्रभावी। Rank and file, rank and file मतलब ऑर्डिनरी कॉमन पर्सन, ठीक है। आउट एंड आउट, आउट मतलब कम्प्लीटली मतलब पूरा, कम्प्लीटली मीन्स पूरी तरह से, ठीक है। रैंक एंड फाइल, फाइल मतलब क्या होता है, और कॉमन पीपल, ठीक है। फार एंड अवे मतलब जिसमें दूर भी है, फार मीन्स दूर एंड अवे मतलब बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। हमारा कोई रिलेटिव है जिससे हमारी कांटेक्ट भी नहीं हो पा रही है, कई दिनों से वो आया भी नहीं, तो फार एंड अवे है हमसे। Hunt high and low, to look carefully in every possible place for someone और समथिंग, हर संभव जगह पर किसी चीज़ या किसी इंसान को ढूंढना, ठीक है। In every nook on corner, in every nook and corner, ठीक है, एवरीवेयर। अब जैसे आप कोई ऐसे लिख रहे हो, in every nook nook and corner of India we are watching this this, मतलब कुछ भी अगर हो रहा है, जैसे इस बार डाउरी, डाउरी मतलब इन यूपी बिहार में कुछ ज़्यादा ही है, तो आप इस सेंटेंस स्टार्ट करने से पहले in every nook and corner of this state this all this is happening, ये सब लिख सकते हो, ठीक है। तो इन idiom, idioms और फ्रेजेस में आप अपने मतलब इंग्लिश में अगर आप इंग्लिश मीडियम से हो तो आंसर राइटिंग में आपको हेल्प होगी, चाहे आप किसी भी सब्जेक्ट की इंग्लिश की आंसर राइटिंग कीजिए, हिस्ट्री की, किसी भी सब्जेक्ट की कीजिए, तो आपको आंसर राइटिंग में भी हेल्प होगी, आपकी वोकैब अच्छी होगी, आपका इंप्रेशन अच्छा होगा, ठीक है। Touch and go, touch and go मतलब uncertain with probably bad result, अनिश्चित जिससे बुरा रिजल्ट आए। Day and day out, day and day out for an indefinite number of successive days, ठीक है, लगातार कई दिनों के लिए, for in day in and day out, ठीक है। होप आप लोगों को समझ में आए होंगे। ये forty five, forty five most important idioms and phrases थे जो पेयर्स पे थे, हमने आपको कलर्स के करा दिए हैं। आपने अगर यहाँ से idioms एंड फ्रेजेस कर दिए तो आपके कोई भी एग्ज़ाम में कोई idioms एंड फ्रेजेस जाएगा नहीं, क्योंकि वो वाले भी करा दिए हैं काफ़ी सारे, और ये देखो फोर्टी फाइव हो गए, अभी फिर से आएंगे तो कम से कम आपके पास five hundred and idioms and phrases होंगे। अगर आप नोट्स नहीं बना रहे तो बार बार वीडियो देखिए, कुछ नहीं चार पांच बार वीडियो देखिए। हेडफोन सो रहे हो हेडफोन लगा लीजिए, कुछ वर्क कर रहे हो, जैसे आप घर में कुछ मदर की हेल्प कर रहे हो, अगर गर्ल हो तो फिर उसमें लगा दिए। अगर आप बॉय हो कहीं जा रहे हो सो मतलब कुछ परचेज करने के लिए या फिर कुछ, तो हेडफोन लगा लीजिए, ठीक है। ये आप पे है, मतलब जो एक्स्ट्रा टाइम मिले उस पे ये सुनते रहिए, सुनते रहिए, आप खुद ही, खुद को ही आपको नॉलेज हो जाएगी, तब आपको पता चलेगा, ठीक है। Thank you, keep watching the session.